जब भी आपके होड या गाल, सरदियों की वज़ा से फट जाते होंगे तो आप पैटरोलियम जैली का उपयोग करके उसे जट से ठीक कर लेती होंगी पर क्या आप जानती हैं कि इस पैटरोलियम जैली की कई ऐसे उपयोग हैं जो आपकी तवच्छा को स्वस्थ बना सकते हैं तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में कि पेट्रोलियम जैली के ऐसे क्या उप्योग है और क्या खास गुण है तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ स्वास्थ एवं वास्थू टिप्स चैनल पर साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिएजेगा और साथ ही बैल आइकन को दबाकर नॉटिफिक्शन को जरूर आन कर लिएजेगा तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला है दोस्तों अगर आपको अपने नकूनों के आसपास की तवच्चा चमकती हुई चाहिए तो उन पर पैट्रोलियम जैली लगा कर मसाज करें इससे आपके शनाकून में शाइनिंग आएगी और वह मजबूत भी बनेंगे दूसरा फायता इसको लगा कर आप अपनी आखों की पलकों को मोड भी सकती है मसकारा लगाने से पहले अपनी आईलेश पर यह जैली लगाएं और उसे मन चाहां अकार दे तीसरा फायता जब भी आप अपनी आखों पर कोई भी मेकप करने जा रही हों तब पलकों पर पैट्रोलियम जैली लगाएं इससे उस पर शाहिनी आएगी और वो कुछ घंटों तक गलॉसी लगेंगे कुछ लोगों की आम समस्या होती हैं उनके काली और रोकी कोनिया अगर आपके भी हात ऐसे हैं तो आप उस थान पर पैट्रोलियम जैली लगाकर रात में दो तीन मिनट तक मसाज करें इससे वहत वचा नमी पाकर ठीक हो जाईगी अगला उपयोग अगर आप परफ्यूम लगाते हैं और उसकी महग जट से उड़ जाती हैं तो सबसे पहले अपने शरीर पर पैट्रोलियम जैली लगा ले और उसके बाद सेंट को छिर के इससे सेंट की खुशबू लंबे समय तक बरकरार रहेगी और इससे तवचा पर कोई भी बुरा परभाव भी नहीं पड़ेगा इसके अलावा अगर आपको अपनी तवचा में नमी पैदा करनी है और उसे ठंडी हवा के थपेड़ों से बचाना है तो रोज सोते समय अपनी तवचा पर पैट्रोलियम जैली अवश्य लगाए अगर पैर फट गए हो तो उन पर पैट्रोलियम जैली लगाकर पैरों में मोजे पहन ले दोस्तों इसी तरह के हैल्थ से जुड़े और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को जरूर अन कर ले अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूने और किसी भी तरह का सवान ये सुजा हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद